Hello everyone, I am Dushyant, welcome back to JK Exam Cracker. तो आज हम पढ़ेंगे MCQ of April month 2021 के, जो भी आपके एग्जाम के रिलेटेड इंपॉर्टेंट रहेंगे। याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे इसमें, टॉप 50 क्वेश्चन होंगे। और अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल होगा। Telegram channel JK Exam Cracker है, ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपको बाकी स्टडी मटेरियल भी मिल जाएगा। और इस पर याद रखिएगा, कुछ बच्चे पूछ रहे थे इसमें मतलब हमें जे एंड के क्वेश्चन, हम ठीक है जे एंड के का हम एक अलग ले आएंगे, जीके जो भी होगा CURRENT AFFAIRS J and K का, ठीक है, उसकी एक अलग वीडियो ले आएंगे, शायद दो वीडियो ले आएंगे उसके लिए। बट इसमें भी जे एंड के क्वेश्चन इंक्लूड होंगे, बाकी स्पोर्ट्स के भी होंगे, जो अपॉइंटमेंट हुई होंगी वो भी इंक्लूड होगी, मिलिट्री एक्सरसाइज जो हुई होंगी वो भी इंक्लूड होंगी। तो सारे मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें होंगे। तो विदाउट डिले स्टार्ट करते हैं आज के अप्रैल मंथ के 2021 के इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के एमसीक्यू। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, dash is planning to launch its own space station by dash. हमें बताना है अ, कौन प्लान कर रहा है अपना ओन स्पेस स्टेशन बनाने के लिए, ठीक है, और कब तक। तो हमारे पास ऑप्शन है यूएसए, रशिया, चाइना, रशिया, और हमें ईयर भी दिए गए हैं 2025, 2030, 2025, 2025। तो इसका राइट आंसर है रशिया 2025। रशिया क्या कर रहा है, यहाँ पर आएगा आर रशिया और यहाँ पर आएगा 2025। रशिया प्लान कर रहा है अपना ओन स्पेस स्टेशन बनाने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, where was the joint military exercise Vajra Prahan 2021 conducted between India and USA, India and USA special forces. ठीक है, हमें बताना है कि इंडिया और यूएसए के बीच स्पेशल फोर्सेस के बीच में जो वज्र प्रहान 2021 मिलिट्री एक्सरसाइज हुई वो हमें बताना है कि कहाँ पर हुई है। तो इसका जो राइट हमारे पास ऑप्शन है राजस्थान, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और गुजरात। जो इसका राइट आंसर है वो कौन सा है, हिमाचल प्रदेश। और मैं आपको बता दूं, अ, जो इंडिया और यूएसए है, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ इंडिया एंड यूएसए, इनके बीच में जो जो मिलिट्री एक्सरसाइज होती है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। एक ये व-, वज्र प्रहान होती है, ठीक है, और एक युद्ध अभ्यास होता है जो भी इसी, जो इस ईयर हुआ था, ठीक है, युद्ध अभ्यास, और एक होता है टाइगर ट्रम्प, ठीक है, टाइगर ट्रम्प, सॉरी ये लिखा नहीं जा रहा, ठीक है, हाँ, टाइगर ट्रम्प, ये होती है इंडिया और यूएसए के बीच में। याद रखिए कहाँ हुई थी ये, हिमाचल प्रदेश में वज्र प्रहान 2021 में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, which country top the medal tally in the 2021 ISSF shooting world cup that was held in New Delhi. Most important तो पहले यही है कि I S, ISSF shooting world cup हुआ कहाँ, वो हुआ है न्यू दिल्ली में। यहाँ बताया गया, आपसे ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि हुआ कहाँ पर है, ये हुआ न्यू दिल्ली में। तो हमें बताना है कि टॉप किसने किया मेडल टैली में। तो हमारे पास ऑप्शन है यूएसए, इटली, इंडिया, फ्रांस। तो इसका राइट आंसर है वो है इंडिया। इंडिया ने टॉप किया था, ठीक है। इंडिया ने कितने मेडल जीते थे, इंडिया ने 30 मेडल जीते थे, जिसमें से इंडिया के 15 गोल्ड थे, ठीक है, और 9 सिल्वर थे और सिक्स ब्राउन्स थे, ठीक है। सिक्स क्या थे? ब्राउन्स। और इंडिया के बाद ये टॉप पे इंडिया था, उसके बाद क्या कौन था? उसके बाद यूएसए थे। यूएसए ने टोटल एट मेडल्स जीते थे और इसके बाद थर्ड प्लेस पे इटली थे, इटली ने टोटल फोर मेडल्स जीते थे, ठीक है। टॉप किसने किया I I S S F shooting world cup में? वो किया है इंडिया ने। नेक्स्ट देखते हैं, who won the gold medal in the 2021 I S S F world cup in the women's 25 metre pistol event. हमें बताना है कि I S F, I S S F world cup जो हुआ है उसमें वुमेंस में से 25 मीटर के जो पिस्टल इवेंट था उसमें किसने गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है चिंकी यादव, राही सरबनोत, मंच बेकर, मनीषा की खेर। तो जो इसका राइट आंसर है वो है चिंकी यादव। याद रखिए कि किसमें जीते हैं उन्होंने 25 मीटर पिस्टल इवेंट में। नेक्स्ट देखते हैं, where is the annual Purvanchal festival Mati celebrated, ठीक है। हमें बताना है पूर्वांचल फेस्टिवल माटी कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है। तो आपके लिए ये भी इंपॉर्टेंट है, पूर्वांचल जो ये पूर्वांचल है इसको आ, क्या और क्या कहा जाता है, इसको लैंड ऑफ वॉरियर्स भी कहा जाता है, ठीक है। याद रखिएगा लैंड ऑफ वॉरियर्स भी कहा जाता है, ठीक है। और ये कब स्टार्ट हुआ था? ये 2018 में ये स्टार्ट हुआ था। क्या स्टार्ट हुआ था? परिवार ये जो माटी जो सेलिब्रेट किया जाता है। तो हमें अब बताना है कि इसका ये कहाँ होता है, सेलिब्रेट कहाँ किया जाता है। हमारे पास ऑप्शन है, अभी कहाँ किया गया था ये पूछा गया था एनुअल पूर्वांचल फेस्टिवल। तो हमारे पास ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, दिल्ली। तो जिसका राइट आंसर है वो है दिल्ली। याद रखिएगा क्या आंसर है, दिल्ली। और पूर्वांचल को मैंने आपको जैसे बताया क्या कहा जाता है, लैंड ऑफ वॉरियर्स। नेक्स्ट देखते हैं, where was the first world immunization and logistic summit 2021 conducted which saw the virtual participation of health minister Harshvardhan. तो हमें बताना है कहाँ पर ये फर्स्ट वर्ल्ड का हुआ, ठीक है, और जिसमें हमारे वर्चुअल पार्टिसिपेशन दी थी किसने, हमारे हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन। तो हमारे पास ऑप्शन है Ankara Turkey, Madrid Spain, Abu Dhabi UAE, Berlin Germany. तो जो इसका राइट आंसर है वो है अबू धाबी, ठीक है। Abu Dhabi United Arab Emirates में ये हुआ था और हमारे यहाँ से हर्षवर्धन जी थे जिन्होंने वर्चुअल पार्टिसिपेशन की थी। नेक्स्ट देखते हैं, who was appointed as the chairman and managing director of oil and natural gas corporation in April 2021। हमें बताना है कि अप्रैल 2021 में किसको ऑयल ओएनजीसी का oil and natural gas corporation का क्या बनाया गया चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर। तो हमारे पास ऑप्शन है शशि शंकर, सुभाष कुमार, मुकेश कुमार सुराना, सुमा मंडल, ठीक है। तो जो इसका राइट आंसर है वो क्या है, सुभाष कुमार। सेकंड ऑप्शन इसका राइट है। क्या बनाया गया इनको, एमडी एंड सीईओ, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, FIFA announce the nine host cities and ten stadium for the 2023 women's football world cup, which are the, which are the countries that jointly host the event.
तो पहले मैं आपको बता दूँ फीफा क्या है। फीफा जो वर्ल्ड की जो फुटबॉल की गवर्निंग बॉडी है, फेडरेशन ऑफ इंटर फेडरेशन, ये देख लीजिए, federation of international football association, ये गवर्निंग बॉडी है फुटबॉल की, ठीक है। ये जो जो भी वर्ल्ड में फुटबॉल का जो भी होता है वो इनके थ्रू ही होता है, ठीक है। अब हमें क्वेश्चन में ये पूछा गया कि जो 2023 का वुमेंस वर्ल्ड कप हो रहा है उसके लिए नाइन होस्ट होस्ट सिटीज़ हैं और दस स्टेडियम को चुना गया है। बट हमें बताना है कि कौन सी दो कंट्रियाँ जो जॉइंटली होस्ट कर रही हैं। तो हमारे पास ऑप्शन है USA and Canada, Australia and New Zealand, Argentina and Uruguay, Belgium and Netherlands. तो जो इसका राइट आंसर है वो है ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड, जो क्या कर रही हैं, जॉइंटली होस्ट कर रही हैं, ठीक है। इस स्पोर्ट्स का हम एक एक्स्ट्रा भी लाएंगे आपके लिए, क्योंकि एग्जाम में आपको स्पोर्ट्स का भी आ सकता है। बाकी हमने आपको एक ओलंपिक्स पैरा ओलंपिक्स का बनाया आपके लिए, एमसीक्यू भी बनाया, फुल भी बनाया वीडियोस पे, तो जाके आप प्लेलिस्ट पे भी देख लीजिए, ठीक है। तो और मैं आपको बता दूं इसमें जो यूएसए, ये सबसे ज़्यादा यूएसए ने क्या जीता है, फीफा वुमेंस वर्ल्ड कप, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, who is the only Indian woman discus thrower to qualify for the 2020 Tokyo Olympics game. अगर आप में से किसी ने टोक्यो ओलंपिक्स गेम देखी होंगी, सारे गेम्स देखे होंगे इंडिया के, ठीक है, तो उसमें से हमें पूछा गया है कि इंडिया की तरफ से कौन डिस्कस थ्रोअर में थी। तो हमारे पास ऑप्शन है दीपिका कुमारी, कमलप्रीत कौर, अपूर्वी चंडेला, सिमरनजीत कौर। तो जो इसका राइट आंसर है वो है कमलप्रीत कौर। इनकी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही थी, काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस रही थी मैं कहूँगा, और शायद ये सिक्स नंबर पे आए थे, ठीक है, और फर्स्ट वुमन थे जिन्होंने इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट किया था डिस्कस थ्रोअर में। नेक्स्ट देखते हैं, which is the first state in India to commission farm based solar power projects under PM Kusum scheme. हमें बताना है कौन सी पहली स्टेट है जिसको farm based solar power project दिए जाएंगे, किसके स्कीम के अंडर, पीएम कुसुम स्कीम के अंडर। तो हमारे पास ऑप्शन है गुजरात, पंजाब, राजस्थान, असम। तो जो इसका राइट आंसर है वो है राजस्थान। इसमें क्या होगा कि जो भी सोलर पावर प्लांट्स बनाए जाएंगे और फार्मर्स जो होंगे, ठीक है, जो भी फार्म वगैरह होंगे वो वहाँ भी, मतलब आपको पता है अगर वहाँ लग गया तो वहाँ पर लाइट्स वगैरह भी दी जाएंगी और सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा, और फार्मर को उस चीज़ों का पैसा भी दिएगा, क्योंकि उनके फार्म में अगर लगेगा तो उनको उस चीज़ का पैसा भी तो मिलेगा, तो उस चीज़ों का पैसा भी मिलेगा और ये रिन्यूएबल एनर्जी के अंडर आएगा, ठीक है, और फॉर्म वगैरह भी इससे बेटर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, और इससे क्या मैंने आपको जैसा बताया कि जो भी सोलर पावर को लेकर जो भी होता है, जो भी लगता है सोलर पावर प्लांट जो भी होता है, कुछ भी जो इनके रिलेटेड होता है वो वहाँ पर फॉर्म्स में लगाया जाएगा, ठीक है, और ये फार्मर की ज़मीन होगी जहाँ ये लगाया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, honouring which Indian personality the newly discovered flowering plant species from Western Ghats in Maharashtra was named as Arahari Sarath Chandra ji, ठीक है। हमें बताना है कि जो अभी रिसेंटली एक न्यूली डिस्कवर्ड फ्लावरिंग प्लांट यानी कि फ्लावर की एक प्रजाति मिली है, ठीक है, स्पीसीज मिली है, कहाँ से, वेस्टर्न घाट से मिली है, महाराष्ट्र से, उसको कौन सी पॉपुलर पर्सनैलिटी से मतलब उसका नाम दिया गया है, ठीक है, तो इसका नाम दिया गया अरहरी शरद चंद्रिया जी, ठीक है। तो आपको आपको मैं आपको यहाँ बता देता हूँ एक हिंट और, कि इसमें से आप में कहीं आपको किसी के नाम पे शरद दिखाई दे रहा है? नहीं ना? तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा शरद पवार, ठीक है। शरद पवार जी के ये आप देख सकते हैं शरद, यहाँ पर भी शरद है, आप यहाँ से भी गैस कर सकते हैं अगर कभी आपको आए तो इसका राइट आंसर होगा शरद पवार, ठीक है। ये कहाँ पर आपको ये भी याद रखना है कहाँ पर ये पाए गए हैं, वेस्टर्न घाट्स में पाए गए हैं और कहाँ पाए गए हैं, क्या कहाँ पाए गए हैं, महाराष्ट्र में, और एक न्यू फ्लावरिंग प्लांट है डिस्कवर्ड किया गया जो। नेक्स्ट देखते हैं who what was the growth rate projected for India in F Y twenty two as per the International Monetary Fund I M F S World Economic Outlook report. World Economic Outlook report जो बनती है, जो कौन देता है, I am F S यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो उसमें बताना है कि इंडिया का 22 तक क्या प्रोजेक्ट किया गया कि क्या रहेगा। तो हमारे पास ऑप्शन है 6.9 percent, twelve point five percent, eleven point five percent, seven point seven seven percent. जो इसका राइट आंसर है वो है 12.5%। नेक्स्ट देखते हैं, President of India appointed justice dash as the dash chief justice of India in April 2021, ठीक है, इन अप्रैल 2021, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है Vineet Saran 48, Uday Lalit 51, N V Ramana 51st, N V Ramana 48। तो जो इसका राइट आंसर है वो क्या है, एन वी रामना 48। यहाँ क्या आएगा, एन वी रामना, ठीक है, और यहाँ आएगा 48, ठीक है। 48 चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इनको बनाया गया बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं what is the theme of 2021 World Health Day which is annually celebrated by the UN on seventh of April, ठीक है। हमें बताना है कि वर्ल्ड हेल्थ डे का क्या था, थीम क्या था जो 2021 में था, ठीक है। हमारे पास ऑप्शन है health world for all, universal health coverage everyone everywhere, building a fairer and healthier world, support nurses and midwives. तो इसका जो राइट आंसर है वो है building a fairer and healthier world. Next देखते हैं which ministry collaborated with the Bill and Melinda Gates Foundation to set up health cells under its Anamya intervention innovation to provide health and nutrition support to the tribal population, ठीक है। पहले मैं आपको यहाँ से एक और हिंट दे देता हूँ, ठीक है। ट्राइबल पॉपुलेशन के बारे में पूछा गया तो यहाँ पर ऑप्शन में ट्राइबल पॉपुलेशन तो नहीं है, तो इसका राइट आंसर ट्राइबल पॉपुलेशन ही है। याद रखिएगा किस किस के बीच में किया गया, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के बीच में और uh, किसके बीच में, Bill and Melinda Gates Foundation के साथ में मिलकर ये, ये बनाया गया। क्या है इनिशिएटिव का नाम, इसका नाम है अनम्या, ठीक है, अनम्या नाम है। इसमें क्या किया जाएगा, जो भी आ, क्या होता है जैसे कि आ, खाना वगैरह जो भी हेल्दियर, मतलब उनको बताया जाएगा कि जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको बताया जाएगा about food, what to eat, क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, ठीक है, कि उनका हेल्दी लाइफस्टाइल बना रहे। नेक्स्ट देखते हैं Which country virtually hosted 2021 first meeting of BRICS finance ministers and central bank governors? ठीक है, हमें बताना है वर्चुअली किस कंट्री ने फर्स्ट मीटिंग होल्ड की ब्रिक्स की finance minister and central bank governors. तो हमारे पास ऑप्शन है Brazil, Russia, India, South Africa. तो मैं आपको पहले बता दूं जो ब्रिक्स है इसकी फुल फॉर्म क्या है, Brazil, Russia, India, China and South Africa. ठीक है, ब्राज़ील एक साउथ अमेरिकन देश है, रशिया यूरोपियन है, इंडिया एशियन है, चाइना एशियन है और साउथ अफ्रीका एक अफ्रीकन देश है। ठीक है, और हमें बताना है कि किसने होस्ट किया। ठीक है, हमारे पास ऑप्शन है Brazil, Russia, India, South Africa. तो इसका राइट आंसर है वो है इंडिया। और इंडिया चेयरमैनशिप भी करेगा 2021 की जो उन्होंने, और वो क्या थी, वो एक थर्टीन समिट थी। ठीक है, इनकी थर्टीन समिट थी, याद रखिएगा, जो इंडिया ने चेयरमैनशिप की। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं which railway zone became the first in India to achieve 100% electrification. ठीक है, हमें बताना है कौन सी जिन्होंने बिजली में बिज-, अपनी जो अपनी रेलवे जोन है, रेलवे जोन है उसको पूरा बिजली में कन्वर्ट कर दिया है। पहले जैसे कोल में होता था, जैसे आपको पता है ट्रेन्स वगैरह कोल में चलती थी, उसके बाद अब इलेक्ट्रिसिटी में आ, आ चुकी हैं। तो वैसे इन्होंने क्या किया कि पूरा इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी में ही कर दिया है। ठीक है, अपने जो कौन सा हम पूरा रेल रेलवे जोन, तो जैसे यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं western central railway, south central railway, east central railway, north western railway. तो जो इसका राइट आंसर है वो क्या है, वेस्ट सेंट्रल रेलवे। फर्स्ट जो ऑप्शन है वो है वेस्ट सेंट्रल रेलवे, जिन्होंने 100% कर दिया है। ठीक है, इलेक्ट्रिफिकेशन। नेक्स्ट देखते हैं which country hosted the virtual summit leader summit on climate on April 2021। किस कंट्री ने अप्रैल 2021 में लीडर्स सबमिट किया था, वो जो किस पे, किस पे था, क्लाइमेट पे, ठीक है, वो होस्ट किया था। तो हमारे पास ऑप्शन है France, India, United States, United Kingdom. तो जो इसका राइट आंसर है वो है यूनाइटेड स्टेट्स। यूनाइटेड स्टेट्स ने क्या किया था, वर्चुअल सबमिट की थी लीडर्स, लीडर्स, ठीक है, जो क्लाइमेट भी थी, और इसमें इंडिया को भी इन्विटेशन दिया गया था। ठीक है, और मैं याद रखना किस पे बेस्ड थी, ये थी क्लाइमेट पे बेस्ड। नेक्स्ट देखते हैं e commerce major dash is planning as as of April 2021 to set up Asia's largest fulfilment centre at. हमें बताना है कि ई कॉमर्स मेजर है एक, ठीक है, जैसे यहाँ पर ऑप्शन दिया अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और भी जैसे होते हैं ई बे वगैरह जो भी होंगे अलग अलग कंपनी, स्नैपडील वगैरह, तो वैसे हमें ऑप्शन में पर दो ही हैं। ठीक है, ई कॉमर्स मेजर है, ठीक है, उसने प्लान किया है कि वो एशिया का सबसे लार्जेस्ट मतलब एक फुलमेंट सेंटर, फुलफिलमेंट सेंटर बनाएगा, जहाँ पर मतलब उनका काम वगैरह सब कुछ वहाँ ही होगा और वो एशिया का सबसे बड़ा होगा। तो हमारे पास ऑप्शन है अमेजॉन, गुरुग्राम, गुरुग्राम भी कह सकते हो, गुड़गांव भी कह सकते हो आप, ठीक है, ये अब इनका न्यू नाम है। उसके बाद ऑप्शन है फ्लिपकार्ट, बेंगलोर, अमेजॉन, बेंगलोर, फ्लिपकार्ट, गुरुग्राम या जैसे मैंने कहा गुड़गांव। तो जो इसका राइट आंसर है वो है फ्लिपकार्ट गुरुग्राम। ठीक है, जो लास्ट ऑप्शन है फ्लिपकार्ट गुरुग्राम।
नेक्स्ट देखते हैं, who was recently in April 2021 appointed as the first woman Director General of the National Council of Applied Economic Research NCAER। ठीक है, NCAER का किसको बनाया गया? फर्स्ट वुमेन है, याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। First woman director general of the National Council of Applied Economic Research का किसको बनाया गया अप्रैल 2021 में? हमारे पास ऑप्शन है जाति घोष, पूनम गुप्ता, गीता गोपीनाथ, सोनम सो, सोमा मंडल। ठीक है, तो जो इसका राइट आंसर है वो क्या है? पूनम गुप्ता। पूनम गुप्ता को क्या बनाया गया? NCAR का डायरेक्टर जनरल ऑफ द, ठीक है, डायरेक्टर जनरल बनाया गया, ठीक है, NCAER का। नेक्स्ट देखते हैं, dash develop the first world first MEMS based micro sensor for explosive trace detection. हमें बताना है कि पहली कौन सी एक आ, क्या है वर्ल्ड की फर्स्ट जो बेस्ड माइक्रो सेंसर किसने बनाया है। तो हमारे पास ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, और इनके नाम भी नाम भी दिएंगे कि ये तो ये है ना, तो इस, इसका नाम क्या होगा, ठीक है, IIT Delhi T maps, I IIT Madras T maps, IIT Mumbai nano sniper nano sniffer, IIT Mumbai T map sniper. तो जो इसका राइट आंसर है वो क्या है? आईआईटी मुंबई नैनो स्नाइफर, यानी कि थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ठीक है। ये क्या करेंगे, जो बम्स बम्स वगैरह होते हैं उनको डिटेक्ट करेंगे, ठीक है, बम्स वगैरह होते हैं उनको डिटेक्ट करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, which state along with the Delhi will host the fourth Khelo India Youth Game 2021 which will be held in multiple cities for the first time. हमें बताना है कि फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स होने जा हुई हैं 2021 की, उसको होल्ड मल्टीपल सिटीज़ ने होल्ड किया था दिल्ली के साथ मिलके, मतलब और भी सिटीज़ ने होस्ट किया था। तो हमें बताना है कि और किसने साथ में मिलके इनके होस्ट किया था। जो हमारे पास ऑप्शन है असम, हरियाणा, उत्तराखंड, गुजरात। तो जो इसका राइट आंसर है वो क्या है? हरियाणा। और आपको ये याद रखना है कौन सी एडिशन थी ये, फोर्थ एडिशन। नेक्स्ट देखते हैं, which country constructed a five G signal base at the world's highest radar station Ghanbala radar station. हमें बताना है कि कौन सी कंट्री ने वर्ल्ड का हाईएस्ट रेडार स्टेशन बनाया है, फाइव जी सिग्नल होगा जिसमें, वो कहाँ बनाया है गनबाला रे, रे, रेडार स्टेशन, वो कौन सी कंट्री में है? हमारे पास ऑप्शन है, मतलब हमें बताना है किस कंट्री ने बनाया, ठीक है। हमारे पास ऑप्शन है इंडिया, चाइना, रशिया, यूएसए। तो जो इसका राइट आंसर है वो है चाइना। याद रखिए क्या है, एक फाइव जी सिग्नल सिग्नल का एक बेस का फाइव जी सिग्नल का ये होगा, ठीक है, रेडार स्टेशन। नेक्स्ट देखते हैं, आपको ये भी आ सकता है कहाँ पर है ये है, इस, आ, इसका क्या क्या है, गनबाल रेडार स्टेशन। नेक्स्ट देखते हैं, which organisation recently in April 2021 launch the launch the second version of Indian energy dashboard. हमें बताना है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली लॉन्च किया second version of Indian energy dashboard. तो हमारे पास option NITI Aayog, F I C C I, the energy and resources institute, bureau of energy efficiency. तो इसका राइट आंसर है वो क्या है, नीति आयोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। On ninth April 2021 the Indian Council for Culture Relation ICCR celebrated its dash foundation day. हमें बताना है नाइन अप्रैल 2021 को Indian Council for Culture Relation ICCR ने कौन सा डे सेलिब्रेट किया है, ठीक है। उनका फाउंडेशन डे था, तो वो कौन सा फाउंडेशन डे था? हमारे पास ऑप्शन है fiftieth, sixty fifth, seventy first, eighty first. तो हमारे पास जो राइट आंसर है वो है सेवेंटी फर्स्ट, और इन्होंने कब मनाया था? नाइन्थ ऑफ अप्रैल को। नेक्स्ट देखते हैं, dash founded the Indian Council for Culture Relation ICCR। जैसे पीछे क्वेश्चन इसी का था, तो इसमें ये भी ये क्वेश्चन है कि किसने फाउंड किया था और किस ईयर में फाउंड किया था। तो हमारे पास ऑप्शन है मौलाना अब्दुल कलाम, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, और हमारे पास बाकी ईयर्स भी दिए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है मौलाना अब्दुल कलाम इन 1950, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर है। यहाँ आएगा मौलाना अब्दुल कलाम जी का, ठीक है, नाम आएगा, और सेकंड में आएगा 1950, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, in a move to increase farmers income dash signed a MOU in April 2021 with the agriculture for the implementing its pilot program in 100 villages dash states. हमें बताना है कि फार्मर्स की इनकम बढ़ाने के लिए एक एमओयू साइन किया गया with the agriculture for implementing its pilot program पे जो चलाया जाएगा और 100 विलेजेस में चलाया जाएगा। तो हमें बताना है कि कितनी स्टेट्स में किया जाएगा, ठीक है, और ये किसके साथ ये साइन किया गया है, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है गूगल 11, माइक्रोसॉफ्ट 6, इंटेल 11, गूगल 9। तो जो ये, ये है ना, ये तो कंपनीज़ के नाम है ना, ये, ये कंपनीज़ के नाम है, और जो 11 6 11 9 है ना, ये स्टेट्स के नाम है, ठीक है। स्टेट्स हमें बतानी है जिसमें स्टेट्स के 100 विलेजेस होंगे। तो इसका राइट आंसर है वो है माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। याद रखिए क्या ऑप्शन राइट आंसर है वो, इसका राइट आंसर है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट इसका राइट आंसर है। माइक्रो और 6 स्टेट्स में किया जाएगा और 100 विलेजेस में। आपको 6 स्टेट्स भी बता देता हूँ, जिसमें यूपी होगा यानी कि उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, एमपी, ठीक है, उसके बाद हरियाणा, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद Andhra Pradesh and last one is Gujarat, ठीक है। याद रखिएगा उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, आंध्र प्रदेश एंड गुजरात माइक्रोसॉफ्ट ने किया। नेक्स्ट देखते हैं, which country is planning to send a rover named Rashid to the moon by 2022। कौन सी कंट्री प्लान कर रही है रोवर को, एक रोवर का नाम है जिसका नाम रशीद है, उसको मून पे भेजने का 2022 तक, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है टर्की, यूएई, इजराइल, सऊदी अरेबिया। तो इसका राइट आंसर है वो है यूएई। यूएई किसकी हेल्प से ही कर रहा है, ये किसकी हेल्प से कर रहा है, ये कर रहा है स्पेस एक्स की हेल्प से, ठीक है। और स्पेस एक्स, एक्स का रॉकेट ये यूज़ करेंगे, तो स्पेस एक्स किसका है, ये है इलॉन मस्क जी का, ठीक है।
जो इसके सीईओ भी हैं। नेक्स्ट देखते हैं, who authored the book Believe what life and cricket taught me. किसने ये बुक लिखी है believe what life and cricket taught me, मुझे जी-, जीवन ने और क्रिकेट ने क्या सिखाया है, ठीक है, मानिए मुझे जीवन और क्रिकेट ने क्या सिखाया है, टॉट मी, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है A B de Villiers, Shane Watson, Suresh Raina, Ricky Ponting. तो जिसका राइट आंसर है वो है सुरेश रैना, ठीक है। सुरेश रैना ने किसके साथ मिलके ये बुक लिखी है, ये लिखी है भारत सुदर्शन जी के साथ, ठीक है, जो एक राइटर है उनके साथ मिलके ये बुक लिखी है। और जो बा-, आपको ये भी याद रखना है, भारत सुदर्शन जी ने एक और बुक लिखी है, बहुत फेमस बुक लिखी है, जिसका नाम है the Dhoni, the Dhoni touch, ठीक है, द धोनी टच। क्या नाम है इनका? भारत सुदर्शन, ठीक है, इन्होंने ये बुक लिखी है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं which country will host the first United Nation food system summit which will be held in September 2021। तो ये हो चुकी है, तो हमें बताना है कि कौन सी कंट्री ने, अ, which country will host first time ये हो रहा होगा United Nation food system summit जो सितंबर 2021 में हो चुका है। तो हमें हमारे पास ऑप्शन है New York USA, New Delhi India, Marseille France, Barcelona Spain. तो जो इसका राइट आंसर है वो क्या है? न्यूयॉर्क यूएसए, ठीक है, न्यूयॉर्क यूएसए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं who won the, who won the 2021 Emilia Romagna Grand Prix. Emilia Romagna, Romagna Grand Prix किसने जीता है? यानी कि फार्मूला वन रेसिंग होती है जो, ठीक है, अलग-अलग इसके लेवल होते हैं, फार्मूला वन कार रेसिंग होती है, ठीक है, कार रेसिंग होती है, आपने देखी होगी। तो हमें बताना है कि किसने जीता। हमारे पास ऑप्शन है Lewis Hamilton, Max Verstappen, Sergio Perez, Fernando Alonso. तो हमारे पास जो राइट आंसर है वो है मार्क्स, मैक्स वेरस्टैपन, ठीक है। इन्होंने क्या जीता है? अ, एमिलिया रो-, रोमा, रोमागाना ग्रैंड पिक्स, ठीक है, नाम थोड़े डिफिकल्ट होते हैं, तो इन्होंने ये जीता है। नेक्स्ट देखते हैं when is the UN Chinese language day annually observe. कब मनाई जाती है UN, UN Chinese language annually कब ऑब्जर्व की जाती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ट्वेंटियथ अप्रैल। नेक्स्ट देखते हैं which ministry launch it in April 2021 the awareness event on the gender related intervention gender समाद, स-, सम-, संवाद, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है ministry of rural development, ministry of corporate affairs, ministry of women and child development, ministry of housing and urban affairs. तो ये किसने किया जेंडर समा-, जें-, जेंडर संवाद? तो हमारे पास जो राइट आंसर है वो है ministry of rural development.
याद रखिएगा सब क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में इनमें से कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। आपने देखा होगा क्वेश्चन मिक्स हैं, सब, सब आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और इसका जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर अवेलेबल हो जाएगा। टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, dash is the only state in India to have a uniform civil code which is the one of the directive principle of the state policy under dash. हमें बताना है डैश मतलब कि कौन सी स्टेट है जिसका एक यूनिफॉर्म सिविल कोड है जो एक डायरेक्टिव प्रिंसिपल है स्टेट पॉलिसी का, ठीक है। और आर्टिकल का नाम भी बताना है हमें, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है, पहले हमें स्टेट का नाम बताना है फिर आर्टिकल। हमारे पास ऑप्शन है Punjab article 43 A, Goa article 44, Goa article 43 A, Sikkim article 42 A. तो जो इसका राइट आंसर है वो है गोवा आर्टिकल 44, ठीक है। क्या ऑप्शन है, ठीक है, ऑप्शन है गोवा आर्टिकल 48। तो इसमें क्या होता है कि जो भी पर्स, पर्स, पर्सन लॉ होंगे वो सभी सेम होंगे, सबके लिए सेम होंगे, ठीक है, पर्सन लॉ होंगे जो। नेक्स्ट देखते हैं, सॉरी ये क्वेश्चन ठीक है मैं आपको करा देता हूँ। हमें बता, इसमें क्वेश्चन पूछा गया था, जो भी the state of the world population 2021 my body is own claiming the right to autonomy and self determination report, ये किसने बताई थी, ठीक है। इसके बारे क्वेश्चन ऊपर यही था, ठीक है, मैंने आपको बता चुका हूँ कि ये किसने बताया था, रिपोर्ट किसने दी थी। तो हमारे पास option United Nation Development Fund for Women, World Health Organization, United Nation Environment Programme, United Nation Fund for Population Activities, ठीक है। ये किसने बताई थी, ठीक है, आपको जरूरी नहीं है ऊपर क्वेश्चन, मैंने आपको बता चुका हूँ क्वेश्चन को हिंदी में बता चुका हूँ कि my body is my own claiming the right to autonomy and self determination, ये रिपोर्ट किसने दी थी हमें बताना है वर्ल्ड पॉपुलेशन पे, ठीक है, 2021 पे। तो ये रिपोर्ट किसने दी थी, ये रिपोर्ट दी थी United Nations Fund for Population Activities, यानी कि हमारे पास जो लास्ट ऑप्शन है United Nation for funds fund for Population Activity, इन्होंने ये रिपोर्ट दी थी। नेक्स्ट देखते हैं, which is the first country, country to ratify the Regional Comprehensive Economic Partnership R C E P, ठीक है, आर सी ई पी ये किसने बनाया था, ये, ये किसने बनाया था, ये बनाया था चाइना ने। और इसमें आई, हाँ, इसमें 2019 तक इंडिया था, बाद में इंडिया ने इसको लीव कर दिया था, ठीक है। इंडिया भी याद रखिएगा, इंडिया ने था 2019 तक, उसके बाद इंडिया ने इसको लीव कर दिया था। हमें बताना है कि फर्स्ट कंट्री, कंट्री कौन से इसने रेटिफाई किया इसको, तो हमारे पास ऑप्शन है जापान, चाइना, सिंगापुर, बांग्लादेश। जो इसका राइट आंसर है वो है सिंगापुर। नेक्स्ट देखते हैं, India secured dash rank in the World Press Freedom Index 2021 which is the which is continuously top for the fifth time by. हमें बताना है यहाँ, आ, हमें बताना है कि कौन सी इंडिया ने, इंडिया का रैंक क्या आया, ठीक है, और हमें बताना है कि किस कंट्री ने टॉप किया। यहाँ भी एक आएगा, ठीक है, यहाँ भी आएगा, और यहाँ हमें बताना है कि इंडिया का रैंक कितना गया था और कौन सी कंट्री है जिसने फिफ्थ टाइम टॉप किया है, ठीक है। हमारे पास ऑप्शन है स्वीडन, फिनलैंड, नॉर्वे, स्वीडन और ये ऑप्शन जो होंगे ये इंडिया के लिए होंगे, ठीक है। इंडिया का रैंक बताना है तो इसका जो राइट आंसर है वो है वन फोर्टी सेकेंड, ठीक है, यहाँ आएगा वन फोर्टी सेकेंड। और जो ये पूछ रहे हैं ना which is the country top for the fifth time by fifth time, ठीक है, इसका जो ऑप्शन आंसर होगा वो होगा नॉर्वे, ठीक है। याद रखिए ये आंसर इसका राइट वन फोर्टी सेकेंड इंडिया का रैंक था और नॉर्वे ने, ठीक है। इसमें यही है कि कितना जो भी जर्नलिस्ट होता है उनको कितना फ्रीडम दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं what is the GDP forecast of India for F Y twenty two as per CARE ratings as of April twenty twenty one. बताया गया, पूछा जा रहा है कि इंडिया की जीडीपी फॉरकास्ट, जीडीपी क्या बताई जा रही है as of April twenty twenty one तक को क्या बताई गई थी, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है twelve point six percent, eleven percent, ten point two percent, twelve percent. जो तो इसका राइट आंसर है वो है टेन पॉइंट टू परसेंट। नेक्स्ट देखते हैं who was featured in the Forbes thirty under thirty Asia list. हमें बताना है कि कौन इस पर फीचर्ड हुआ था। हमारे पास ऑप्शन है कविता शुक्ला, निखिल कमात, नरेंद्र बंसल, विभा हरीश। तो जिसका राइट आंसर है वो है विभा हरीश, जो किसमें आए थे, फीचर्ड हुए थे Forbes thirty under thirty Asia. Next देखते हैं who won the twenty most important question है, ठीक है, याद रखिएगा most important question. Who won the twenty twenty one Nelson Mandela world humanitarian award. या क्या देखें ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड किसने जीता, कौन सा, नेल्सन मंडेला, ठीक है। Who won the twenty twenty one Nelson Mandela world humanitarian award. हमारे पास जो राइट आंसर है वो क्या है, रुमाना सिन्हा सेगल, रुमाना सिन्हा सेगल, ठीक है। सोशलिस्ट होंगे जो भी होंगे ये, ठीक है, उन्होंने वैसे जीता होगा, ठीक है। तो ये रुमाना सिन्हा सेगल जी, ठीक है, जिन्होंने ये जीता है। नेक्स्ट देखते हैं who won the golden lion award for the life time achievement at the seventy eighth Venice international film festival in April twenty twenty one, ठीक है। हमें बताना है कि गोल्डन लॉइन अवार्ड किसने जीता फॉर लाइफ टाइम अचीवमेंट, ठीक है, at the seventy eighth Venice international film festival. तो हमारे पास ऑप्शन है रॉबर्ट बेनिगिनी, छोल जाओ, टॉड फिलिप्स, किम की डक, ठीक है। तो जो राइट आंसर है वो है रॉबर्ट बेनिगिनी, ठीक है, रॉबर्ट बेनिगिनी ने ये जीता है। याद रखिए कौन सा एडिशन था ये, सेवेंटी एट्थ एडिशन। नेक्स्ट देखते हैं who won the twenty twenty one Barcelona open. Barcelona open किसने जीती थी, याद रखिएगा बार्सिलोना कहाँ पर पड़ता है, बार्सिलोना पड़ता है स्पेन में, ठीक है, एक यूरोपियन देश है। और जो ये बार्सिलोना ओपन थी ये एक सिक्सटी एथ, सिक्सटी एट्थ एडिशन थी, ठीक है। और ये कौन से कोर्ट में खेली गई थी, यानी कि किस कौन से कोर्ट में खेली गई, जैसे आपने कहा ग्रास होगा, मड होता है, वैसे ये क्ले कोर्ट में खेली गई थी। तो हमें बताना है किसने जीता था, तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, रफा नडाल, ठीक है, रफा नडाल ने ये जीता था। क्या जीता था, बार्सिलोना ओपन। नेक्स्ट देखते हैं Dash top the medal tally A I B A youth world boxing championship held in dash. हमें बताना है किसने टॉप किया A I B A youth world boxing championship में और वो कहाँ हुई थी, ठीक है। तो टॉप हमारे पास ऑप्शन काफ़ी हैं, ठीक है। तो जो राइट आंसर है वो है इंडिया ने टॉप किया था, यहाँ आएगा इंडिया। और होस्ट किसने किया था, कीस थी, और कहाँ कहाँ की ये जगह है, ये है पोलैंड की, ठीक है। पोलैंड ने ये होस्ट किया था। याद रखिए किसने टॉप किया था A I B youth world boxing championship में, इंडिया ने। नेक्स्ट देखते हैं, who was appointed in April 2021 as the brand ambassador of the Japanese sports brand Asics. आपने नाम सुना होगा, ये ज़्यादातर जापान में ज़्यादातर मतलब ये क्या कहते हैं, बैडमिंटन ज़्यादा है मेन। वैसे ये जो ब्रांड है ये ब्रांड बैडमिंटन को ही ज़्यादा करता है, बैडमिंटन में ये ज़्यादा जो प्रोडक्ट्स वगैरह स्पोर्ट्स के जो भी होता है, इनका यूनिफॉर्म, जर्सी, शूज़ वगैरह, बैडमिंटन रैकेट्स हो गए, वो ये बनाते हैं, ठीक है। ये जापानीज़ ब्रांड है और वर्ल्ड का मोस्ट पॉपुलर ब्रांड है, ठीक है, याद रखना। जापान का ब्रांड है एक्सिस, ठीक है, A C A S I C S, ठीक है। हमें बताना है कि 2021 में इसका ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया। हमारे पास ऑप्शन रविंद्र जडेजा है, दिशा पाटनी है, हार्दिक पांड्या है, ऋषभ पंत है। जो इसका राइट आंसर है वो है रविंद्र जडेजा, जो क्या है आप सब जानते होंगे, क्रिकेटर है, इंडियन टीम में खेलते हैं जो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, which organisation developed the single crystal blades technology for helicopter engine application that can that can withstand high temperature. हमें बताना है कि जो हाई टेम्परेचर को जब पहुंच जाए तो अब भी उसमें काम कर सके, ठीक है। हेलीकॉप्टर इंजन एप्लीकेशन है, ठीक है। तो हमें बताना है किसने बनाया। हमारे पास ऑप्शन है इसरो, डीआरडीओ, हाल, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स। तो जिसका राइट आंसर है वो क्या है, डीआरडीओ। नेक्स्ट देखते हैं, in April 2021 OneWeb launch 36 LEO यानी कि low earth orbit communication satellite from which country. हमें बताना है कि अप्रैल 2021 में वन वेब ने कहाँ से 36 लो अर्थ ऑर्बिट लॉन्च किया। तो हमारे पास ऑप्शन है इंडिया, फ्रांस, जापान, रशिया। तो इसका राइट आंसर है वो क्या है, रशिया। नेक्स्ट देखते हैं, which country recently in April 2021 launch its satellite N R O L NROL 82 in into space. Space में लॉन्च की है एन ओ एन नरोल 82, कौन सी कंट्री ने लॉन्च की है सैटेलाइट ये? हमारे पास ऑप्शन है China, France, USA, Russia. तो जिसका राइट आंसर है वो रशिया। याद रखना नरोल 82 किससे बिलोंग करती है, यूएसए से। नेक्स्ट देखते हैं, India navy participated in the bilateral naval exercise Varuna 2021 with dash in April 2021 at the at dash region. हमें बताना है कौन से जो इंडियन नेवी ने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, बायलेटरल नेवल एक्सरसाइज थी वरुणा 2021, वो हमें बताना है कि किस कंट्री के साथ हुई थी और कहाँ पर हुई थी। तो जिसका राइट आंसर है वो है फ्रांस। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में शायद आई थिंक फर्स्ट क्वेश्चन था वहाँ बता चुका हूँ इंडिया और यूएसए के बीच में कौन कौन सी होती है। इंडिया युद्ध अभ्यास होता है और टाइगर ट्रंप होता है, और जो फर्स्ट क्वेश्चन में बताया था। और इस क्वेश्चन में पूछा गया वरुणा 2021 किस किस कंट्री के बीच में और कहाँ हुई थी, कौन से रीजन में हुई थी, ठीक है, जहाँ इंडियन नेवी ने पार्टिसिपेट किया था। तो इसका राइट आंसर है वो क्या है, फ्रांस अरेबियन सी, ठीक है, फ्रांस अरेबियन सी। नेक्स्ट देखते हैं, who become the first Asian women to receive the wild innovator award in 2021। कौन सी फर्स्ट एशियन वुमेन बनी है जिन्होंने वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड जीता है 2021 में? तो जिसका राइट आंसर वो है वो है डॉक्टर कृति के करंत, ठीक है, डॉक्टर कृति के करंत जिन्हें ये अवार्ड जीता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, when is the world day for the safety and health at work annually observed by UN. हमें बताना है कि जो world day world day for safety and health at work कब मनाया जाता है एनुअली, जो यूएन मनाता है, तो उसका जो राइट आंसर है वो क्या है, ट्वेंटी एट्थ अप्रैल, ठीक है, ट्वेंटी एट्थ अप्रैल इसका राइट राइट आंसर है, ठीक है। होप करता हूँ आज आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। याद रखिएगा, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, ये सभी जो क्वेश्चंस थे टॉप फिफ्टी हर मंथ के हम ला रहे हैं, आपको सितंबर मंथ तक के मिल जाएंगे, ठीक है, सितंबर मंथ तक के आपको मिल जाएंगे, ठीक है। इसमें सब में फिफ्टी क्वेश्चन होंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। आप हो सके तो एक दो बार पढ़ी इसको देखिएगा वीडियो को कि आपको अच्छे से याद हो चुके हैं, आप नोट्स बना सकते हैं, ठीक है, वन लाइनर जो भी पॉइंट्स जैसे आपको अच्छा लगे वैसे आप बना सकते हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के रिलेटेड। और इसके बाद हम ट्राई करेंगे और भी एमसीक्यू सेशन जो आपके एग्जाम के रिलेटेड। बाकी आपको जैसे मैंने बताया कि आप ओलंपिक्स का जाके एक बार देख लीजिए, क्योंकि कुछ बच्चे कमेंट सेक्शन में लिख रहे थे कि उनके एग्जाम आने वाले हैं, तो आप ओलंपिक्स का, क्योंकि रिसेंट इवेंट है तो एग्जाम में डेफिनेटली आएगा, ओलंपिक्स का देख लीजिए, पैरा ओलंपिक्स का देख लीजिए। और मैं आपको एक दावे से कह सकता हूँ कि आपको कोई भी क्वेश्चन उससे बाहर नहीं आएगा। आप बस वो चार वीडियो हैं वो देख लीजिए, आई थिंक हाँ चार चार से पाँच पाँच वीडियोस हैं, ठीक है। तीन ओलंपिक्स की होंगी जिसमें दो एमसीक्यू सेशन होंगे, ठीक है, और दो पैरालंपिक्स की होंगे जिसमें एक एमसीक्यू सेशन होगा, ठीक है। बट इनमें से कोई आपको बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा। और क्वेश्चन ये आए भी थे अभी जो एग्जाम्स रिसेंटली हुए थे, हेल्थ एजुकेट जो भी हुए थे अभी एग्जाम्स, ठीक है। और अभी हम सितंबर के लाएंगे, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे स्पोर्ट्स के भी लाएंगे। स्पोर्ट्स के शायद दो तीन सेशंस हो जाएंगे, वो शायद हम लाइव रखेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको वीकली डेली CRURENT AFFAIRS भी हम स्टार्ट कर देंगे, और जो बाकी आपके अक्टूबर मंथ के वीकली CRURENT AFFAIRS है वो भी आपको जल्दी प्रोवाइड कर दें जाएंगे। तो अच्छे से पढ़िए, अपने एग्जाम की अच्छे से तैयारी कीजिए। और अगर जैसे मैंने आपको बताया पीडीएफ टेलीग्राम पे अवेलेबल हो जाएगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, JK Exam Cracker नाम का हमारा चैनल है। और अगर आपको कोई कोर्स बाय करना है, मॉक टेस्ट देना है, क्योंकि एग्जाम आने वाले हैं, आपको मॉक देना चाहिए, तो आप हमारे ऐप पे जा सकते हैं। आपका नाम JK Exam Cracker app है, ठीक है, जो IOS पे भी अवेलेबल है और एंड्रॉयड पे अवेलेबल है। और आपको कोई कोर्सेज बाय करना है, जैसे आपको कोई भी एग्जाम की तैयारी करनी है, तो आप जाके सिर्फ आप अगर देखना चाहते हैं कि हम कैसा पढ़ाते हैं, तो आप जाके एक बार वीडियोस देख लीजिए। फ्री वीडियोस भी होंगी वहाँ, एक या दो वीडियोस हर एक सब्जेक्ट्स की दी होंगी, जैसे इंग्लिश की, कंप्यूटर की, अलग अलग की, जीके की।
रीजनिंग की, क्वांट की, ठीक है, वो भी देख लीजिए। अगर आपको अच्छा लगे तो डेफिनेटली उस कोर्स को बाय कीजिए और अपने एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी कीजिए। तो थैंक यू सो मच।